नमस्कार दोस्तों, मैं ललीता अगरवाल PSSM Placing's आडियो टीम कुलकाता से बोल रही हूँ. पिछली आडियो में हमने जाना कि जब हम कम्प्लेइन करते हैं, तो मेश्वर के या यूनिवर्स के आभारे नहीं होते. आडियो नमबर 104 में हम इसी घटना को आगे बढ़ाते हैं, तोरकॉम जी बताते हैं क्या आप खुश हैं कि आपके पास आपका शरीर है, क्या आप मेरर के पास जाकर बोलते हैं कि थैंक यू गॉड मेरे पास आँख, नाख, कान और मुँ हैं और मेरे बालों के लिए, क्या आप परवतों और नदियों के लिए ग्रेटफुल हैं, उस पानी के लिए जो आप पी रहे हैं, साफ हवा के लिए, दोस्तों के लिए, संगीत और लेक्चर्स के लिए, जो ग्लेसिंग्स आपके पास पहले से हैं, अगर आप उसे अप्रिशेट नहीं करते, तो आप स और सरकिट कर रहे हैं, एक कपल मेरे पास काउंसेलिंग के लिए आया, वाइफ ने कहा वह अपने हजबन से घ्रिना करने लगी है, मैंने कहा क्यों, वह ड्रिंक नहीं करता, स्मोक नहीं करता, ड्रक्स नहीं लेता, और अपनी सारी कमाई तुमारे हाथ में ला कर देता है, बात क्या है फिर, उसने कहा यह सब ठीक है, लेकिन वह घोड़े की तरह चलता है, जब मैं उसे देखती हैं, वह मुझे घोड़े की याद दिलाता है, कभी-कभी काउंसेलिंग में इस तरह की अनोखी चीज़ें सामने आती हैं, अपने हजबन, वाइफ, अपने बॉइफर सिस्टम में कुछ घटता हुआ देखेंगे, आप एक पॉजिटिव एनर्जी सिस्टम को निर्मित कर रहे हैं, जो डिवाइन इनर्जी की धारा को लेकर आएगा, यही वजह है कि महान संथ कहते हैं, ग्रैटिट्यूट का हीलिंग पावर बहुत बड़ा है, और आभार प्रकट करना चाहिए कि हम यहाँ पर हैं, एक दिन मेरे सभी आण्स, अंकल्स, मेरे सिस्टर्स, नेफ्योज, नेसिस और पूरी फैमिली एक साथ बैठी वे थी, मैंने अपनी मां के आखों में आंसों की बूंदे देखी, मैंने कहा मम्मी आप रो क्यो रहे हैं, वह पुछा क्या सुन्दर है, वह बोली हम सब यहाँ एक साथ हैं, है रूटिन, एक समय होगा जब हम साथ नहीं होंगे, और वह समय आया, हम यह नहीं देखते, अभी आप अपने बच्चों के साथ हैं, यह कितना सुन्दर हैं, इस समय को ब्लेस करिए, आप अभी अपने माता पिता के साथ हैं, टीनेजर्स हैं, यह रियलाइज नहीं करते कि उनके माता पिता बहन भाई, उनके दोस्तों, उनके शिक्चिकों के उपस्थिती कितनी बड़ी ब्लेसिंग हैं, बजाएवे चौदर के उम्र में घर छोड़ देते हैं, और सड़कों पर जाकर एक अप्रि व्यक्त करिए, और अपने हर्दे से धनिवात करिए, जब मैं कैलिफोर्निया से ड्राइव करके वापस जाता हूं, और जब दस खंटे लगाता ड्राइव करके मैं ठक जाता हूं, और अपनी कार का दर्वाजा खोलता हूं, और देखता हूं कि सब कुछ कितना पीसफूल और शान्त है तो मैं कहता हूँ अरे वाह कितना सुन्दर है यह अगर कोई मुझे ऐसा कहते हुए सुने तो सोच सकता है कि मैं पागल हो गया हूँ सुबह सुबह जब चड़िया मेरे खिड़के में आकर चहतने लगती है तो मैं ठाका होने के बावजूद जब देखता हूँ कि वे मुझे इतनी सुबह एलो करने आई हैं तो मैं खुश होता हूँ यही हम कर सकते हैं बहुत ज़्यादा देर हो उसके पहले ही हम समझ सकते हैं कि हमारी ब्लेसिंग क्या है क्योंकि हमारी ब्लेसिंग हमारे ग्रैटिट्यूट की डिगरी के बराबर है यही कुदरत का नियम है लोग यह नहीं जानते सिर्फ अपनी blessings को count करिए क्या आप चल सकते हैं क्या आप चल कर bathroom जा सकते हैं आपको पता है कि swim चल कर bathroom तक जाना कितनी बड़े blessing है ऐसे बहुत से लोग हैं जो bathroom नहीं जा सकते चल नहीं सकते, hill नहीं सकते ठीक से सांस नहीं ले सकते एक दिन hospital जा कर देखिए ऐसे लोगों की कमरों में जा कर देखिए जो इस तरह का काम नहीं कर सकते आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ formula यह है कि आप अपनी blessings के प्रति जितना ज़्यादा grateful फिल करेंगी उतनी ही ज़्यादा blessings आपको मिलेगी अगर आप कहीं काम करने जाते हैं और आपके salary बहुत कम है और आप सोचते हैं कि आप इस job से घ्रिणा करते हैं और आपके salary तनी कम है तो आप शीखरी इसे खो देंगे जिन चीजों को आप bless नहीं करती उन्हें आप खो देंगे पहली salary जो आपके pocket में आती है पहला job जो आपको मिलता है उसे आप bless करें और grateful रही है कि universe ने आपको एक job दिया है ये सभी चीजे simple है लेकिन fundamental और महान सफलता और सुक के लिए बहुत गहरे चीजे grateful रही है जब हम पहली बार सेडोना में अपना सेंटर खोड़ना चाहते थे लोगों ने कहां मत जाओ तीन लोग भी meeting में नहीं आएंगे लेकिन पहली बार ये दस लोग आए और मैंने उनको bless किया मैंने उनको बहुत दिल से bless किया मैंने खा thank you मेरे उम्मीद से ज़्यादा लोग आए है हे इश्वर आप बहुत करुणावान है मैं तो सिर्फ तीन लोगों के उम्मीद कर रहा था आपने साथ extra लोगों को भेजा पास सालों तक हमारे पास इतने अच्छे लोग आते रहे कभी कभी तो हमारे पास sufficient cheers भी नहीं होती थी लोगों के लिए दूसरे समय movies और टीवी ज़्यादा महत्तोपुन हो गए थे lectures के बज़ाए और लोग भूल जाते हैं कि ये center, blessings, literature, संगीत, lectures और सुन्दर मित्रता का भी center है इन सब चीजों को क्यो miss किया जाए अपने बच्चों को और अपने परिवार के सदस्यों को bless करिए और आपके blessings उन्हें भेतर बनने के लिए change कर देगी आप यह नहीं देख पा रहे हैं कि वे कितने अच्छे हो सकते हैं लेकिन वे उस तरह change नहीं होंगे जिस तरह या तरीके से आप उन्हें चाते हैं blessings उन्हें उस तरह change करेगा जो उनके लिए अच्छा है कभी कभी आप इसके विरुद्ध आक्रोश से भर जाते हैं और बोलते हैं लेकिन मैं ऐसा चाता था और इश्वर ने ऐसा कर दिया क्या आप इश्वर से लड़ रहे हैं वो आप से बहतर जानता है आज के लिए इतना ही अगले ओडियो में हम इसी घटना को आगे बढ़ाएंगे तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत आभार आपका दिन शुभ हो